हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel Shitesh commerce tutorial में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये आपके introduction to nath panth का Part-4 है, जिसमें आपको 30 MCQ Questions बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि इसी तरह का वीडियो भी अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 है, नाथ संप्रदाय में हठ योग का प्रवर्तन किसने किया? A Matsyendranath, B Balaknath, C Charpatnath और डी चौरंगीनाथ। तो यहां पर सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, चरपटनाथ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, गोरखनाथ की वाणियों का सर्वप्रथम संग्रह किसने किया? A Hazari Prasad Dwivedi, B Ramkumar Verma, C Pitambar Dutt Barthwal और डी है रामचंद्र शुक्ल। तो आपका सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, यहाँ पर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93 है, नाथ कवियों में रसायनी किसे कहा जाता है? A Satyanath, B Balaknath, C Nagarjuna और डी चरपटनाथ। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है सी नागार्जुन को। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94 है, योग मार्ग में लोक गीतों के लिए प्रसिद्ध हैं? A Matsyendranath, B Gorakhnath, C Gopichandnath और डी नागार्जुन। तो यहां पर बी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, गोरखनाथ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 95 है, अवधूत मत में प्रमुख रस कौन सा है? ए वीर रस, बी शांत रस, सी भयानक रस, डी करुण रस। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका सी भयानक रस। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 96 है, नाथ संप्रदाय किसके उपासक थे? A Vaishnav, B Shiv, C Brahma, D प्रकृति। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स होगा आपका बी शिव की। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97 है, सीधों और नाथों के मध्य भाजक रेखा थी? ए जात पात, बी सामाजिक, सी स्त्री विषयक दृष्टिकोण और डी है आपका भाषा। तो यहां पर सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका सी स्त्री विषयक दृष्टिकोण। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99 है, पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने गोरखनाथ के कितने ग्रंथ को प्रमाणित माना है? ए 10, बी 14, सी 20 और डी 40। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स होगा आपका बी 14। आउट ऑफ 40, आ, मतलब 40 ग्रंथों में से जो है 14 ग्रंथों को क्या किया गया है, प्रमाणित माना गया है पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल द्वारा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 100 है, नाथ संप्रदाय में हठ योग दर्शन किसके आधार पर लेकर विकसित किया गया है? तो ए है पतंजलि के योग दर्शन, बी बोधिसत्व और सी आपका सिद्ध संप्रदाय और डी है ब्रह्म। तो यहां पर डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, ब्रह्म। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 101 है, नाथ संप्रदाय में सर्वोच्च स्थान दिया जाता है। A Gorakhnath, B Machhindranath, C Charpatnath, D Nagarjuna. तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स होगा आपका ए गोरखनाथ को। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 102 है, ज्ञान तिलक किसकी रचना है? A Machhindranath, B Gorakhnath, C Bhartrihari और डी है आपका जालंधरनाथ। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका बी गोरखनाथ। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 103 है, जाग मच्छंदर गोरख आयो उपयुक्त पंक्ति गोरखनाथ ने किस उद्देश्य से लिखी? तो ए ऑप्शन आपका शिव उपासना हेतु, बी मत्स्येंद्र के आह्वान स्वरूप, और सी है आपका हठ योग साधना के स्वरूप, और डी है मच्छंद्र के वामाचार्य मुक्ति हेतु। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स होगा आपका बी मत्स्येंद्र के आह्वान स्वरूप। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 4 है, सेवता अवधु जीवता मुआ बोलता अवधु व्यजरे सुआ। तो यहां जो पंक्ति जो है ये किसकी है? तो ये कह रहा है गोरखनाथ, बी मच्छंदरनाथ, सी चौरंगीनाथ और डी है गोपीनाथ। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका बी मच्छंदरनाथ। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 105 है, नाथ शब्द का अर्थ होता है ए स्वामी, बी शिव, सी अधिपति, डी सभी। तो आपका डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, सभी। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 106 है, ऋग्वेद में नाथ शब्द का अर्थ बताया गया है। ए समर्थ एवं सक्षम, बी आश्रय देने वाला, सी नहीं, डी दयावान। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका ए समर्थ एवं सक्षम। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 7 है, अथर्ववेद में नाथ शब्द का अर्थ बताया गया है। ए रक्षक या शरणगतारा, और बी है आपका नार्थिक, और सी है आपका समर्थ, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपका ए वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, रक्षक या शरणगतारा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 108 है, महाभारत में नाथ शब्द का प्रयोग किस अर्थ में हुआ है? ए रक्षा करने वाला, बी बलशाली, सी दयावान, डी स्वामी या पति। तो डी वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, स्वामी या पति। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 109 है, जिनके बारे में नाथ को निरंजन या प्राणपिंड का बचाव करने वाला कहा है। A Kabirdas, B Ramanand, C Parshuram Chaturvedi और डी है पीताम्बर दत्त। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स होगा आपका बी रामानंद।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 110 है, कौल लोगों के मत से कुल का अर्थ है, कौल लोगों के मत से कुल का अर्थ है, ए शक्ति, बी शिव और पार्वती, सी परिवार, डी जायदाद। तो यहां पर जो सही, सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका ए शक्ति। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 111 है, नाथ संप्रदाय की स्थापना की थी, A Gorakhnath, B Matsyendranath, C Gahininath और डी है Nath panth. तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका बी मत्स्येंद्रनाथ, ठीक है। और मूल प्रवर्तक जो थे वो थे गोरखनाथ जी, ठीक है। आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 112, नाथ व सिद्ध दोनों संप्रदाय में नाम आता है, A Nagarjuna, B Gorakhnath, C Satyanath, D Charpatnath. तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका ए नागार्जुन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 113 है, कह कि मच्छंदर नाथ का मूल नाम था, मूल नाम था, ठीक है, यहां मिस्टेक हो गया है, मूल नाम था, A Vishnu Sharma, B Mahesh, C Kailash, D Vilochan. तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका ए विष्णु शर्मा। मैंने ऑप्शन जो दिया हुआ है नीचे आ, आंसर में वो महेश लिखा है, लेकिन आपका सही आंसर होगा ए विष्णु शर्मा। नाथों के नौ संतों में गोरखनाथ को स्थान दिया, A Ramkumar Verma, B Hazari Prasad Dwivedi, C Pitambar Dutt Barthwal और डी रामचंद्र शुक्ल। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका ए रामकुमार वर्मा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 116 है, सीधों की संख्या है, तो ए 9, बी चौरासी, सी 24 और डी 48। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका चौरासी। नाथों की संख्या 9 और सीधों की संख्या जो थी चौरासी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 117 है, नाथ पंथ के वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं, A Matsyendranath, B Gorakhnath, C Sarhapa, D Chapatnath Charpatnath. तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका बी गोरखनाथ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 118 है, किस इतिहासकार ने गोरखनाथ को हिंदी के प्रथम गद्य लेखक माना है? A Mishra Bandhu, B Hazari Prasad Dwivedi, C Ramchandra Shukla, D George Grierson. तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका ए मिश्र बंधु। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 119 है, कॉलम के प्रवर्तक हैं, A Gorakhnath, B Matsyendranath, C Sarhapa, D Shalibhadra Suri. तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका बी मत्स्येंद्र नाथ। अगला क्वेश्चन है और आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120 है, वैराग पंथ किस संप्रदाय की शाखा थी? ए गोरखपंथी संप्रदाय, बी सिद्ध संप्रदाय, सी बौद्ध संप्रदाय, डी नाथ संप्रदाय। तो यहां पर जो सही ऑप्शन फ्रेंड्स वो है आपका ए गोरखपंथी संप्रदाय। तो फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन यहीं पर समाप्त होता है और वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा वीडियो को, ठीक है। Thank you friends.